गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज ड्राइंग में आपका पहला टॉपिक है poster drawing. Poster drawing means poster drawing एक ऐसा मीडिया है जहाँ पे आप बिना बताए, बिना बोले ड्राइंग के मीडियम से या ड्राइंग के माध्यम से आप बहुत कुछ बोल सकते हो या बता सकते हो। यही है poster drawing. Poster drawing का आपका टॉपिक है सेव water. सेव water ये हम दो तरीके से बता सकते हैं। एक तो water सेव कैसे करना है या अगर हमने water सेव नहीं किया तो कौन से प्रॉब्लम आ सकते हैं। ये दो तरीके से हम सेव water का poster drawing कर सकते हैं। अब मैं आपको एक एग्जांपल बताऊंगा। आप जब स्कूल जाते हो तो water बॉटल लेके जाते हो। स्कूल टाइम में आप उस water बॉटल से पानी पीते हो। स्कूल छूटने के बाद जो water बॉटल में पानी बचा हुआ होता है वो आप फेंक देते हो, वेस्ट करते हो। अगर आपने ऐसा न किया, किसी एक ट्री को वो पानी आपने डाल दिया तो water वेस्ट नहीं होगा और उस ट्री की ग्रोथ होगी, मतलब ट्री भी सेव हो जाएगा और water भी वेस्ट नहीं जाएगा। अब मैं आपको ड्राइंग करने के लिए कुछ एग्जाम्पल दिखाऊंगा। ये आपका पहला एग्जाम्पल, यहाँ पे आप देख सकते हो एक अर्थ है, अर्थ के आगे एक नल बिठाया गया है और वो उस नल से पानी नीचे जा रहा है और उसके नीचे हाथ पकड़ा हुआ है, हाथ के ऊपर वो पानी गिर रहा है। मतलब इस पोस्टर से हमें ये समझना है कि पृथ्वी से, अर्थ से जो पानी वेस्ट जा रहा है वो वेस्ट न करना हमारे हाथ में है और बचाना पानी ये भी हमारे हाथ में है। अगर हमने वो पानी बचाया तो हमारी अर्थ भी बच जाएगी। इसी से हमें ये बताना है कि water सेव कैसे करना है। अब आप ड्राइंग देख सकते हो, उसका ऊपर सेव water का टाइटल किया है, वो अच्छे से बोल्ड किया है ताकि हमें वो अच्छे से दिख सके। उसके नीचे ड्राइंग किया गया है और उसके नीचे दो लाइंस लिखे गए हैं। इसी तरह से ये एक कंप्लीट पिक्चर दिख रहा है। अब नेक्स्ट ड्राइंग आप देख रहे हैं, उसमें एक water ड्रॉप है जो पिगी बैंक में गिर रहा है। इसका मतलब ये है कि अगर हमने water की एक एक ड्रॉप बचाई तो हमें उसका फ्यूचर में यूज़ होगा और ये पानी बच जाएगा और हमारे लिए वो आगे यूज़ हो जाएगा। मतलब पानी बचाना कितना इम्पोर्टेंट है, ये इस ड्राइंग से समझ रहा है। नेक्स्ट ड्राइंग है, वहाँ पे भी आप एक अर्थ देख रहे हो, उस अर्थ को आप देख रहे हो, वो इनकम्प्लीट अर्थ है। मतलब ऊपर जो अर्थ में का पानी है, वो नीचे नीचे आ रहा है मतलब ख़त्म हो रहा है। जो नल है, वहाँ से पानी वेस्ट हो रहा है। मतलब कि ये पानी जो वेस्ट हो रहा है, ये हमें बचाना है। यही इस poster drawing से हमें समझ में आता आता है। आप ऊपर देख सकते हो, हेडलाइन बहुत बड़ी की है, उससे हमें पहले समझ में आता है कि टॉपिक क्या है। उसके नीचे जो ड्राइंग किया है, वो भी बड़ा और अच्छे से किया है, ताकि हमें झट से दिखे और समझ में आए। यही आपको करना है। ये एग्जाम्पल्स आपको जो दिखाए हैं, उसमें से आपको थीम्स निकालने हैं और ड्राइंग कंप्लीट करना है। ड्राइंग करते टाइम एक याद रखो कि जो आपने थिंक किया है, आपने जो थीम्स निकाले हैं, उससे ही आप ड्राइंग करो। नेट के ऊपर से कौन से भी थीम्स या ड्राइंग निकाल के ड्राइंग मत करो। यही आज का ये हमारा टॉपिक है, सेव water. ये तीन थी, ये तीन एग्जाम्पल्स देख के आप हम आपका ड्राइंग कंप्लीट कर सकते हो। कौन सा भी ड्राइंग कॉपी मत करो, आपके दिमाग से जो आता है, आपको जो समझ में आता है और आपको जो सूझता है, उससे ही आप ये poster drawing कंप्लीट करो।